नाग पंचमी के दिन विभिन्न प्रकार के परंपरागत भोजन बनाए जाते हैं जो नाग देवता के प्रति श्रद्धा और आदर का प्रतीक होते हैं। यहाँ कुछ प्रमुख भोजन दिए जा रहे हैं जो नाग पंचमी के दिन बनाए जाते हैं। केसरिया दूध। नाग पंचमी के दिन केसरिया दूध बनाने की परंपरा होती है। दूध में केसर डालकर बनाया जाता है और फिर इसे नागों की पूजा के समय उपहार के रूप में प्रस्तुत किया जाता है। साबूदाना खीर। साबूदाना खीर भी नाग पंचमी के दिन बनाई जाती है। यह मिष्ठानी उपवासी भोजन का हिस्सा बनती है और नाग देवता की पूजा के बाद खाई जाती है। सेंधा नमकीन। कुछ लोग सेंधा नमकीन भी बनाते हैं और इसे नाग पूजा के समय नैवेद्य के रूप में चढ़ाते हैं। पंजीरी। पंजीरी एक प्रकार की मिश्रित खाद्य पदार्थ होती है जिसमें द्राक्ष, गुड़, ड्राई फ्रूट्स, मगज आदि होते हैं। यह भी नाग पंचमी के दिन तैयार की जाती है और उसे भोग के रूप में चढ़ाते हैं। स्वीट्स। विभिन्न प्रकार की मिष्ठानियाँ भी नाग पंचमी के दिन बनाई जाती है और नाग पूजा में उपहार के रूप में प्रस्तुत की जाती है। नाग पंचमी के दिन ये विशेष भोजन बनाकर नाग देवता की पूजा के समय प्रस्तुत किए जाते हैं ताकि भक्ति और आदर से नाग देवता का सत्कार किया जा सके।